मौंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़ादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोगतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो इस लोगतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मान्य सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी हैं और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुत ही आवश्चक है और चर्चा जितनी जादा होती है चर्चा जितनी जादा पैनी होती है उतना जनहित्में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो माननिय सांसद आते हैं वो धर्थी से जुड़े होते हैं जनता के दुख दर्थ को समझने वाले होते हैं आर इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो सम्र्द होती है निर्णय भी ससक्त होते हैं कि प्रणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वका भी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रुत पर कर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बिल है उसी प्रकारते नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन ये भी लेनारेफ नई शिक्षानिती के संदर्व में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसंदान को बद लेना इनुवेशन को बल देना रिसर्ट को बल देना और हमारी हुआ पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नित्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर दे करके आ रही है जनविश्वास बिल सामान ये मानवी के परति भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिलेज करना इस मुहीम को आगे बढ़ाने वाला इपील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहां सदियों से एक परंपरा रही है कि जब विबाद हो तो समवाद से सुलजाय जाए मिडियेशन की परंपरा हमारे देश की बहुत सदियों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल नानी की दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विबादों से सामान्य से सामान्य मानवी से लेकर के असामान्य संजोगों को भी मिल बैठकर के सुलजाने का एक मजबूत नजीव बनाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेरिकल के छात्रों के लिए एक नई विवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं तब ये जनहित के हैं ये युवाहित के हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंबीरता पुर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हिच के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे